नमस्कार दोस्तों ददिमती संस्कृत एजिकोईशन चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों रीट की प्रिक्षा हो चाए टेट की प्रिक्षा हो यह निकी सिक्षक पात रहता प्रिक्षा हो वर्ग तीन हो MP का यह यूपी का हो चाए वो 10th क्लास की बोर्ड की प्रिक्षा दे संधी पे हम बात करने वाले हैं और स्वरं संधी के जो आठ भाग है हम उन्हीं आठों भागों पे बारी बारी से चर्चा करेंगे तो आप हमारी चेनल को छोड़ करके कहीं मत चाहिए रहे हैं कि बहुत ही Lubacay से हम संधी समझने वाले हैं यह संदी आधि य मत्की प कोई हैं तो बहुत ही बारीकी से और बहुत ही अच्छी तरीके से इस वीडियो को समझ में आज़ाएगा इसलिए वीडियो को इसकी बिल्कुल भी मत कीजिए तो सुरू करते हैं आज का ये महत्वपुन टॉपिक संधी क्योंकि कमेट भी आ रहे थे कि संधी जो है संधी के वीडियो डाले जाए और हम काफी दिनों से इस पर जो है छोटे छोटे नियम बना करके ताकि उसको जो स्वर संधी है उसके आठो भागों पे जिसमें दीरगोहे ब्रिदी है यण है अयादी है पूर्वरूप है पररूप है प्रकरतिभाव है गुण है इन आठो संधियों के आठो नियमों पे हम चर्चा करने वाले हैं तो आज हम वीडियो को ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं रखेंगे बूल छोटे-छोटे वीडियो में हम एक या दो-दो संदियों पर चर्चा करेंगे ताकि आने वाले जो आपको अच्छी तरीके से वह समझ में आ जाएं और जब आप परिक्षा या कोई भी उधारन जब उसको हल करें तो आपको ज़्यादा दिकत ना हो और वीडियो भी लंबा नहीं हो तो सुरू करते हैं स्वरसंदी से और स्वरसंदी में अच्छ संदी स्वरसंदी को हम अच्छ स्वर भी बोलते हैं क्षे संदी गां संदी आफें क्योंकि जो अच्छ प्रत्याहर होता है अच्छ इस वारा रव्त आरा उनिकि प्रत्याहर के अंतरगत आने वाले जितने यह भी यह वह पिंद्यों होते सक्तित की उसमें भी यह समान रूप से उक्योगी रेने वाला है तो जो माहिस्वर्च के जो 14 सुत्र हैं उन सुत्रों पे भी हम एक वीडियो लेकर के आने वाले हैं इसलिए संस्क्रीट कि सारी जनकारी आपको इस चैनल के उपधर मिलने वाली है इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करतीजिए तो सुरूर करते हैं आज का ये वीडियो सबसे पहले हमें स्वर को समझना बहुत जरूरी है जो स्वर हैं हम उस स्वर को समझते हैं दो स्वरों के मेल से होने वाले विकार दो स्वरों के मेल से होने वाले विकार या उस विकार अर्थात उस परिवर्तन को हम स्वर संदी कहते हैं दो स्वरों के यनि कि जो स्वर है यनि कि जो पूरवर्ण है वो भी स्वर हो और जो परवर्ण है वो भी स्वर हो तो पूरवरण और परवरण, जब दोनों तरफ श्वर हो, तो उसके मेल से जो विकारुत्पन होगा, उसे हम स्वर संदी केते हैं. स्वार-संदी को अज़संदी الل fishes सबतिए किया अज़ता है जिसे हिम प्लस आ ले हिमाले क्योंकि या मैं मैं भी यह है और इधर भी आ हे तो दूस्वारों के मेल से क्या रूप बना हेमाले अत्रास्ते या अस्ती तो अत्रास्ती भव्याक्रती तो भव्याक्रती कदापी कदापी इसे हम स्वर्संदी के कुछ कति प्युदारणों को समझेंगे कि संस्क्रीट में संधिया तीन प्रकार की होती है स्वर व्यंजन और विसर्ग इस प्रश्ट भूमी पर हम स्वर संदी का अध्यन करने वाले हैं यनि कि आज से जो है हम स्वर संदी का अध्यन करेंगे स्वर संदी की परिवासा स्वर संदी किसे कहेंगे दो स्वरों के आपस में मिलने से जो विकार उत्पन होता है उसे हम स्वरसंदी कहते हैं जैसे देव इंद्र देवेंद्र अर्थात इसमें दो स्वर हैं A और E आसपास में और A और E कम मिलने से क्या बन जाता है ए बन जाता है इस तरीके से जब दो स्वर-ध्वन्यों के मेल से जो अलग स्वर बना है उस विकार को हम स्वरसंदी कहते हैं स्वर्संदी को हम अच्छ संदी भी कहते हैं स्वर्संदी के यहां पर कुछ कतिपे उदारन देख सकते हैं कल्प प्लस अंत कल्पांत वार्ता प्लस अलाप वार्तालाप गीरी प्लस इंद्र गीरींद्र सती प्लस इशा सती इशा या सती इशा भानू प्लस उदे भानू दे शिंदु प्लस उर्मी, शिंदूर्मी, देव प्लस इंद्रम, देवेंद्रम, या देव प्लस इंद्रह, देवेंद्रह, ये रूपसित होगा, तो ये सर संदी के कुछ कतिबे उदारन है, जिनको हम अलग-अलग संदियों में समझेंगे, यहां पर कुछ और उदारन देख सकते हैं, चंद्र प्लस उदे, चंद्रो दे, एक प्लस एक है, एक कहेके, परम प्लस ओश्दम, प्रति प्लस उपकारे, प्रत्य उपकारे, ये जितने भी जो अभी हमने उदारन देखे हैं, ये सब के सब स्वरसंदी के उदारन हैं, इनके हम जो है पहले स्वरसंदी पे थोड़ी चर्चा कर लेते हैं कि संस्कृत व्याकरण में आठ प्रकार की स्वरसंदियों का अध्यान किया जाता है जबकि हिंदी व्याकरण में केवल पांच प्रकार की संधियों का अध्यन किया जाता है जो दीर्ग, घुन, ब्रेधी, यन, अयादी और इसके साथ संस्कृत में जो है तीन अलग्स और नियम है हम उन नियमों का भी अध्यन करेंगे और संस्कृत में जो है हम आठ प्रकार की संधी का या इन सूत्रों का नियम देखेंगे संस्कृत में जो आठ प्रकार हैं पहला है स्वार संधी समझाँगा दिर्ग संधी जिसका सूत्र है अकेश्वरण है दिर्गे हम इन सूत्रों की व्यख्या करेंगे और इन सूत्रों के इसाब सही उदारनों को समझेंगे यह संदिया हम स्वर में पढ़ने वाले हैं पाँच्वी है, अयाधी संदी हो यवा, चट्ती है, पूर्वरूप संदी एंगे पदानतादती, साथ वी पूरूप संदी आपररूप संदी एंगी पररूपम। कि और आठवी जो संधी है वो है प्रकृतिभाव संदी इद दी वचनम इसकी प्राइग्रायाम सि辜्य होती है कि सो कि इन संधियों का तो संस्क्रिट में यह कहा गया है कि संस्क्रिट में संदि के इतनी आपक नियम है कि सारा का सारा वाक्य संदी करके एक सब्द के रूप में लिखा जा सकता है जैसे आप इसको असानी से समझेंगे कि यहां पर कुछ अलग लिखे हुए हैं जैसे तत्ह तम उपकारम आचारियम आलोक्य इश्वरम भावनाया अ तो यह अलग लग शब्दों को जब हम एक शब्द में लिखेंगे तो लिखेंगे ततस्तमुपकारम आचारियम अवलोक्य श्वरे भावनाया अ यह यह निकि इन सभी सब्दों को हमने एक संदी के रूप में बता दिया है कि शुरू करते हैं आज की स्वर संदी की पहली संदी दिर्ग संदी दिर्ग संदी का सूत्र क्या होता है अक अकह सवर्णे दिर्ग है यह संदी स्वर संदी के भागों में से एक भाग है स्वर संस्कृत में स्वर संदिया जो है आठ प्रकार की होती है कि सुरू करते हैं इसके जो दिर्ग संदी के जो चार नियम है दिर्ग संदी में कितने नियमों को पड़ेंगे चार नियुमों को और इसका सूत्र कुंसा है अके सवरने दिर्गे तो दोस्तों कई बार क्या होता है कि जब हम पर एक्जाम देते हैं तब वो संदी का नाम ने पूछ करके जिसे माली जी उसने दे दिया धर्म पलस अर्थ धर मारते हैं तो यह किस सूत्र से को भी ध्यान में रखना है कि अका प्रत्यार के बाद उसी का यदी समान वरना आए क्या कि रहा है अक है सवरने याin कहर यह अकर प्रत्यार सवरने तो यह दूनों मिलकर के दिर्ग बन जाते हैं रिष्व हो या दिर्ग हो ए ई उ री के बाद यदि हर रिष्व या दिर्ग या ए ई उ आ आ जाएं तो इनको मिलकर के ए का बड़ी और उ का उ और री का री हो जाता है इसके कुछ अलग अलग नियम देख लेते हैं जो पहला नियम है आप यहां पर देख सकते हैं ए या आ के बाद A या आ हो तो उसका आ हो जाता है जैसे धर्म प्लस अर्थ धर्म धन अर्थ तो धर्मार्थ है तो धर्म में A है और अर्थ में भी A है तो ये मिलकर ची क्या बन गया? आ बन गया जैसे हिम प्लस आले हिम आले है पुस्तक प्लस आले पुस्तक आले है विद्या प्लस अर्थी विद्यार्थी तो विद्यार्थी में आ प्लस ए बराबर आ और विद्या प्लस आले विद्याले है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने पहले नियम में यह सीखा कि A प्लस A उसका भी A होता है A प्लस A उसका भी A होता है A प्लस A उसका भी A होता है और A प्लस A बराबर उसका भी A होता है तो दूसरे नियम में आप देख सकते हैं E प्लस E तो E प्लस E बड़ी छोटी E प्लस बड़ी बराबर बड़ी बड़ी प्लस छोटी बराबर बड़ी और बड़ी प्लस बड़ी बराबर बड़ी जैसे रवी प्लस इंद्र, रवींद्र, मुनी प्लस इंद्र, मुनी इंद्र, गीरी प्लस इस, गीरीष, मुनी प्लस इस, मुनी इस, मही प्लस इंद्र, महींद्र, नारी प्लस इंदू, न रूप बनेगा लगा तीसरा नियमsystem यहां पर देख सकते हैं उ पलस उ का चोटा पलस उ पड़ावा, चोटा उ प्लस बड़ावर बड़ावर बड़ाव बड़ाव ना में और उ बड़ावर उ प्लस उ खंफ कर लगू प्लस उर्मी लगूर्मी सिंदू प्लस उर्मी सिंदूर्मी वदू प्लस उत्षव वदू उत्षव वदू प्लस उलेख है वदू लेख है बड़ावू भू प्लस उर्दवय वदू प्लस उर्जा वदूर्जा तो ये रूप सिद्धे होंगे दोस्तों चोथा नियम री प्लस री का है तो री प्लस री बराबर बढ़ा री जिसे पित्र प्लस रिणम पित्रणम तो यहां पर यह थोड़ा जो है तुरूटी पूर्ण हो गया है तो यह रूप क्या बनेगा पित्रणम ऐसा रूप बनेगा पित्रणम टाइपिंग में ग करके और फिर उसको और री में बदल दिया जाता है पित्रेणम ऐसी आज जैसे ब्रात्र प्लस रेनम उस्विक तो रूप क्या बनेगा ब्रात्रेणम ऐसे यह दि मात्रेणम ऐसे देवत्र प्लस रेनम ऐसे ब्रात्र प्लस रिणम तो जिसके सवस्वर जिसके अंत में री आता हो और उसके आगे भी री हो तो वहां पर रिण री मिलकर के बड़ा री हो जाता है यहनु उसको दिरगादेश होता है है तो दोस्तों आज हमने सदी के विश्ऺ मेंचेमे की हम आने वाले वीडियो में है अलग अलग उसके चाहर करेंगे यह वीडियो सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक चेहिंजेंग भारण